नमस्कार दोस्तों श्रिशान्त की नई फिल्म क्याब्रे का ट्रेलर रिलीज हो चुका है रिचाचड़ा के साथ दमदार विलन के रोल में नजर आएंगे श्रिशान्त बॉलिवुड में इन दिनों फिल्मों का डिजिटल प्लाटफॉर्म पर रिलीज होना शुरू हो गया ह ऐसे में बीते रोज काब्रे का ट्रेलर रिलीज किया गया है इस फिल्म के ट्रेलर में बिग बॉस बारा की जो फेमस कंटेस्टेंट रहे श्रिशान्त भी नजर आने वाले हैं जो इस फिल्म में विलन की भूमिका में नजर आने वाले हैं फिल्म में श्रिशान्त के इस ट्रेलर में रिचर चड़ा के साथ साथ शिशान भी बहुत ज़ादा जच रहे हैं जहां वो फिल्म के ट्रेलर में कमाल की अदाकारी करते दिखाई दे रहे हैं वहीं बेग बहुत से निकलने के बाद शिशान्त की इस फिल्म के ट्रेलर का रिलीज वोना वील्म के लीए अच्छा सौधा साबित होगा इस फिल्म में रिचा चडड़ा बहुत होट अंदाज में नजर आने वाली है, जिसकी कुछ खास जलक हमें फिल्म के ट्रेलर में भी देखने को मिली है वहीं इस फिल्म में गोलशन देव एक बार पत्रकार की भूमिका में नजर आने वाले हैं इस फिल्म को Z5 पर लांच किया जाएगा और ये फिल्म 9 जनवरी को रिलीज होने वाली है तो देखा जाएगा जो शिशान्थ हैं जो इतने सारे दिलों को जीच चुके हैं और इतना सारा मान सम्मान हासिल कर चुके हैं उनकी जब ये फिल्म रिलीज होगी तो क्या दमाल मचाएगी और लोग इसको देखने के लिए बहुत ज़्यादा एकसाइटेड है जैसे कि आपने ट्रेलर में देखा कि इस पूरे ट्रेलर में जो शिशान्थ है या फिर रिचाचड़ा है या फिर हम किसी और की बात करें जो पूरा एक महाल हमें ट्रेलर में दिखाये गया है वो बहुत ज़्यादा एकसाइटमेंट से भरा हुआ है और जो शिशान्त के फैंस हैं वो उनकी इस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं और कहीं न कहीं ये फिल्म बहुत बड़ी सुपर हिट साबित होने वाली है क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि बिग बॉस 12 में जो जर्नी रही है शिशान्त की वो बहुत ज़्यादा खास रही है और बहुत ज़दा उतार चड़ाव के साथ रही है जिस जर्णी को लोगों ने बहुत ज़दा पसंद किया और बहुत ज़दे तारीफे श्रिशान्त की की गई तो देखेंगे कि आखिर ये मुवी क्या सफलता दिलाएगी श्रिशान्त को अगर आपको इसका ट्रेलर आपने देखा है और आपको कैसा लगा और आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है इस फिल्म को देखने के लिए अपनी राय हमार साथ जरूर साजा करें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें थांक यू सो मच कीप वाचिंग टुदेश फर मोर वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इसके साथ साथ टुदेश की आपको जरूर डाउनलोड करें धन्यवाद